देश व्यापी लोकडाउन को आज नौ दिन हो रहे हैं इस दौरां आप सभी ने जिस प्रकार अनुशाशन और सेवा भाव दोनों का परिशे दिया है वो अभूत पुर्व है शाशन प्रशाशन और जनता जनारदन ने मिलकर इस्थिती को अच्छे डंग से समालने का भरपूर प्यास दिया है आपने जिस प्रकार 22 मार्च रभिवार के दिन कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ने वाले हर किसी का धन्यवाद गिया वो भी आज सभी देशों के लिए एक मिशाल बन गया आज कई देश इसको दोहरा रहे हैं जनता कर्फ्यू हो गंटी बजाने ठाली बजाने का कारकम हो इनोंने इस चुनावति पुन समय में देश को इसकी सामुहिक शक्ति का एसास कराया यह भाव प्रगट हुआ कि देश एक होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ सकता है अब लोगडाउन के समय में देश की आप सभी की यह सामुहिक ताँ चरितार्थ होती नजर आ रही है साथियों आज जब देश के करोडों लोग घरों में हैं तब किसी को भी लग शक्ता है कि वो अकेला क्या करेगा कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे यह प्रस्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दिन ऐसे और काटने पड़ेंगे साथियों यह लोग डाउन का समय जरूर है हम अपने अपने घरों में जरूर है लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है 130 करोर देश वास्यों की सामुईक सक्ति हर व्यक्ति के साथ है हर व्यक्ति का संबल है समय शमय पर देश वास्यों की इस सामुईक सक्ति की विराड़ता इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूती करना आवशक है साथियों हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनार्दन इश्वर का ही रूप होती है इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रुपी महार्शक्ति का दिराट स्वरुप का साख्षात करते रहना चाहिए यह साख्षात कार हमें मनोबल देता है लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है हमारा मार्ग और अधिक्स्पस्ठ करता है साथियों कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकास की और जाना है जो इस कोरोना संकर से सबसे ज़्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बहें उन्हें कोरोना संकर से पैदा हुई निराशा से आशा की तरफ ले जाना है इस कोरोना संकर से जो अंदकार और अनिश्चित्ता पैदा हुई है उसे समाप्त करके हमें उजाले और निश्चित्ता की तरफ बढ़ना है इस अंदकार मैं कोरोना संकर को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संडे पांच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकर के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकास की ताकत का परीचे कराना है इस पांच एप्रिल को हमें एक सो तीस करोर देश्वासियों की महा सक्ति का जागरन करना है एक सो तीस करोर देश्वासियों के महा संकल्प को नई उचाईयों पर ले जाना है पांच एप्रिल रभिवार को रात नव बजे मैं आप सबके नव मिनिट चाहता हूँ ज्यान से सुनिएगा पांच एप्रिल को रभिवार को रात नव बजे गर की सभी लाइटे बंद करके घर के दरवाजे पर या बालकनी में खड़े रहकर नव मिनिट के लिए मुम्बती, दिया, टॉर्च या मुबाइल की फ्लेश लाइट जलाएट मैं फिर कहूंगा मुम्बती, दिया, टॉर्च या मुबाइल की फ्लेश लाइट पांच एप्रिल को, रात को, नव बजे, नव मिनिट तक जरूर्च जलाएट और उस समय यदि घर की सभी लाइटे बंद करेंगे चारों तरब जब हर व्यक्ति एक-एक दिया जलाएगा तब प्रकास की उस महाशक्तिता हैसास होगा जिसमें एक ही मक्षब से हम सब लड रहे हैं यह उजागर होगा उस प्रकास में, उस रोशनी में, उस उजाले में हम अपने मन में यह संकल्ब करें कि हम अकेले नहीं है हम अकेले नहीं है कोई भी अकेला नहीं है 130 करोर देशवासी एकी संकल्प के साथ क्रत्व संकल्प है साथ्यों, मेरी एक और प्रात्ना है इस आयोजन के समय किसी को भी कहीं पर भी इखठा नहीं होना है रास्तों में, गलियों में या महलों में नहीं जाना है अपने घर के दरवाजे बालकनी से ही इसे कर रहा है सोशल डिस्टंसिंग सोशल डिस्टंसिंग की लक्षण देखा को कभी भी लांगना नहीं है सोशल डिस्टंसिंग को किसी भी हालत में तोड़ना नहीं है कोरोना की चैन तोड़ने का यही रामबान इलाज है इसलिए पाँच एप्रेल रभिवार को रात नव बजे कुछ पल अकेले बैटकर मा भारती का स्मर्ण कीजिए 130 करोर देश्वासियों के चहरों की कलपना कीजिए 130 करोर देश्वासियों की साहुईक्ता इस माहसक्ति का एसास कीजिए यह हमें संकट की इस घड़ी से लड़ने की ताकट देगा और जीतने का आत्म विश्वास भी हमारी यहां कहा गया है उच्षाहो बलवान आरिया न अस्ति उच्षाह परंबलं स उच्षाहस्य लोकेशो न किंचित अभी दुल्लभं यानि हमारे उच्षाह हमारी स्पिरीड से बढ़ करके दुनिया में कोई फोर्स नहीं होता है दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हम इस ताकत से हासिद न कर पाएं आईए साथ आकर साथ मिलकर करोना को हराएं भारत को विजयी बनाएं बहुत बहुत धन्यवाद आने वाले पाऍच अप्रेल को मुंब त्यों ने बात की ही है और शाथ ही लोगों से अपिलत ही है यानि दभीवार को सभी लोग अपने हहरों के लाइस बं कर गः बाल करी और खड़े होकर kijIntования पती तोर याकर मुबाइल की लाइड आन करके नो मुनेट के लिए खड़े हो और साथी देश्चिवासी के अपील भी की है कि लॉकडाउन का पालन करें और साथी इखता ना हो और पूसल डिस्टेंसिंग की एक बार फिर से बात कहीं और लोगों से अपील की कि चुदियाम ह कि उनका पालन करें और साथी उसल डिस्टेंसिंग को भी बरकरा रश्चिवासी बड़ी खबर आपको बढ़ा रहे हैं कि देश्चिपधान मंत्री नरुइंद्र मोधी ने देश्वासियों से अपील की है बास अप्रायल को सभी लोग अपने घरों की बालकनी या खिर्टी पर खड़े हो जाए और घर की सारी लाइट को आफ कर दे तकि नरुइंद्र मोधी ने अपने कंबोधन में कहा कि सेवा भाव और अनुश्चासन का भाव इन नौ दिनों में देश्वासियों में दिया है और आज लोग इसे जोहरा रहे हैं और चाहे लोगडाउन हो या ताली ठाली बजाना सभी देश्वे से जोहराया स्वारा है और साथी आगे जनता जनाधन को ईश्वर का भूदी बताया और कहा कि 500 अप्रेल को 31 करोर की सक्ती का जनजागरन करना है और साथी 500 अप्रेल रात नौ बजे सभी इसे घर की लाइट बंद करके खिर्किया बालगणी पर खड़े होकर मुबती चाथ शुख मोबाइल की लाइ या दिया जलाने को कहा और साथी कहा कि उस उजाले में संकल्प लेना है कि हम अकेले नहीं है एको 30 करोर लोगों की सक्ती हमारे साथ है और साथी आगे अप्ली पीन कि एक दखा पर लोगों को इखर्टा नहीं होना है करना कोनी की लोगों से अप्रूल भी की है फलाल वक्त हो गया एक छोट इस ब्रेक आप देखे नहीं स्वराज एक्स्प्रेस